मित्रों श्रीमद भागवत की कथा के पर्थम असकंद का पाचबा अध्याय आपको शुना रहे हैं कि नारज जी का ब्यास जी से विश्णु भक्ति प्रधान ग्रंथ की रचना करने का अनुरोध करना महरसी बेद ब्यास को खिन देखकर कुश मुश्पुराते हुए नारज जी बोले कि हे ब्यास जी कहिए आपका चित प्रसंत है आपने तो जानने योग्य सभी बस्तूओं को जान लिया है आपने जो यह महा भारत नामक पुरान की रचना की है इसमें तो अर्थ धर्म काम और मोक्ष चारो पदार था गए है इसके द्वारा तो आपने शनातम पर ब्रह्म को विचार कर उसकी प्राप्ति भी कर लिया है फिर भी मैं देखता हूं कि अभी आप अपने को अपुर्ण मनोरत ही समझ रहे हैं है मुने अब आप किसलिए इतनी चिंता में परे हैं ब्यास ज संता नहीं आ रही है उसका क्या कारण है यह आप ही बतलाबें क्योंकि आप ब्रह्मा शेउत्पन गंभीर ग्यान वाले और अब्यक्त हैं आपने उस पुरान पुर्शत्तम की उपासना की है जो शमस्त कार्जकार्णों के श्वामी केबल मन से ही भासा के गुनोंद्वारा संसार की रचना पालन और संहार करने वाले तथा सब से निरलेप रहने वाले साख्यात नारायन रूप हैं आप तीनों लोकों में भर्मन करने वाले सुर्ज के समान सर्वदर्शी और प्रान बायू के समान सब के मन की बात को जानने बाले हैं आप परमबेद पाठी और यो नहीं है सो कहिए मैं इस प्रकार क्यों चिंतित हो रहां नारजी बोले कि है मुनी आपने अब तक जितनी कुछ रचना की है उन सब में ज्यान बैराग्यादिक जितने भी अधिक प्योगी विशय क्यों न भर दिया हो प्रंतु उनमें प्राया भगवान के निर्मल यसका वर् मैं ऐसे ग्यान को तुख समझता हूं है ब्याहजी आपने जिस उत्तमता से धार्मिक विशयों का बर्नन किया है उतनी स्रहस्तता से नारायन विश्णूजी के प्रभाव का बर्नन नहीं किया है और जिसे काब में श्री विष्णूजी के चरित्रों का ग्यान नहों वह अपूर्ण है उसे विद्वान जन काक्तिर्थ के नाम से पुकारते हैं ऐसी रचना को ब्रह्म पद को प्राप्त योगी उत्तम द्रिष्टी से नहीं देखते किन्तु उन्हीं शब्द उन्हीं काबशे मनुस्यों का पाप दूर हो सकता है जिसमें अशुधियां रहने पर भी उसके प्रतेक पदो अश्लोकों में विष्णूजी का एशोगान रहत करता है एसे कभ्य वसादू लोग गाते कहते और स्रबन करते हैं चाहे कोई परम ग्यान शंबंधी घ्यान कि रहते या कोई असलोक क्यों न हो प्रहन तुब भक्ति रहित होने पर वह शोभा को नहीं पराप्ट करता है भला वह्षयकाम कर्म किस काम का वह श्वषयकाम कर्म किस काम का है जो इस्वर को अरपन न कर दिया गया हो अत्यव हे योगनिस्त व्याज जी आप अपनी अपूर्व योग शक्तियों को लगा कर किसी एक ऐसे ग्रंथ का प्रनयान किजिए इसमें विश्णु जी के चरित्र का पुरूंतिया शमाबेश होबे क्योंकि अब कलियु द्रिष्टी वाले मनुष्णों की बुद्धी बायू के बायू से तारित उस नौका के समान हो जाएगी जिस अबस्था में तनिक भी असाबधानी उनके जीवन का अंत कर देगी सो आप प्रविर्ती मार्ग में स्ने करने वाले पुर्षों के लिए धर्म संबंधी किसी ए प्रका उपदेश प्राप्त हो क्योंकि मनुष्ण जीवन के लिए निब्रिती मार्ग ही परम आवस्यक है फिर सप्रकार के चतुर मानव जाती के लिए उस अनंद प्रभाव बाले विश्णु जी के आनंद रूप को जानना परम आवस्यक है अतह जो शर्व गुन शंपन और निरगुन तथा सगुन रूप हैं ऐसे विश्णु जी के चरित्र को आप अवस्य कहिए यद पी अपना धर्म सबसे बढ़ कर है तथापी उसे त्याग करके भी जो विश्णु जी के चर्णों का भजन करता है चाहे वह जिस जाती में के उन्हों उत्वन हुआ हो प्र प्रण्तु अभक्त एबम नास्तिकों कोई तो बात ही न्यारी है उन्हें कुछ नहीं मिलता किन्तु विद्वान के लिए हुचित है कि वह परमानंद सुरूप में ही लीनता प्राप्त कर लेए क्योंकि विश्य सुख तो अत्यंत ही तुक्ष और कालद्वारा प्रेडित आते जाते रहते हैं फिर इनके लिए यत्न्न क्रना ब्यर्त है प्रैंतु प्रबिरती मार्ग में रहकर भी जो जन्विश्युच्ण जी की भक्ति में पर रहते हैं वे जन्म मरन से शूट जाते हैं क्योंकि जिसे एक बार भी भगवत प्रसाद कारसा स्वादन हो जाता है वह उनके चर्ना ब्रिंदों में इतना लुबध हो जाता है कि फिर उसे छोड़ना नहीं चाहता फिर एही होना भी चाहिए क्योंकि यह सारा संसार जो है विष्णुजी में ही सन्नीद है प्रंतु वे संसार से प्रिथक रहके इसका पालन शंहार और पुनाहिस से उत्पन करते रहते हैं यद्पिया सभी सिध्यानत की बाते आप भली भाती जानते हैं और आप से कुछ चिपा हुआ नहीं है तथापी मैं आपको इसकी सुचना देने के लिए निमित कह भी देता हूं की हिब्याहजी आप जाने कि मेरी उत्तिशंसार का कल्यान करने के लिए ही हुई है आप अपने को परमातमा का अंच जाने अतह आप विष्णुजी के चरितर का वसहीं गान करें मनुष्ट की शारी तपस्या सास्त्र ग्यान तप यग उनकी उत्तम रचना और उसके नित्यदान का यह अर्थ है युवह विश्णु जी के परमपावन चरित्रों का ये शोगान करें देखिए इसके पुर्वकाल में जो मेरा जन्म हुआ था उसमें बेदवादियों की एक सब्दासी के गर्व से उत्पत्ति हुई थी और मैं बरसा में निवाज करने वाले योगियों की सेवा करने के लिए निव्ट किया गया था तब मेरा कुछ ऐसा सभाव था कि मैं बाल्ले अबस्था में अपनी इंद्रियों को बस में करके खेलकुद और चंद चलता को त्य और उनके जूठे भोजन बचे हुए अंसे एक समय पेट भर कर जीवनियापन करता हुआ उनकी शेवाट हल और आज्यापालन में तत पर रहता था जिससे मेरा चीत सुद्ध हो गया और पाप रहित हो भगवत भजन में लगा यह पवित्र मुनिजन वहां नित ही क्रिश्न चरित्र का गान करते थे जिनकी दयासे उसे सुन सुन कर मैं अधिकाधिक स्री विश्नुजी में प्रेम करने लग गया जब इस प्रकार विश्नुजी में मेरा प्रेम लग गया तब मेरी बुद्धी उनमें ऐसी द्रिट हो गई कि मैं अपने अस्थुल सरीड को भूल कर दीन रात परमातमा रूप में ही विश्न करने लगा तब इस प्रकार जो मैंने बर्सा और सरद्रितु भर मुनियों के मुखारबिंद से भगवान का ये शोगान स्रवन किया तो उसके सुनने से मेरे रजोगुन और तमोगुन का सर्वथा ही नाश हो गया और मुझे में भग्ति उत्पन हो गई तब मुझे भगवान में लीन रहते देखकर मुनियों ने अपने परम गुप्त ग्यान को भी मुझे बतला दिया फिर वे संद्जन तिर्थे आत्रा को चले गए तब से मैंने भगवान बाशुदेव के उस प्रभाव को अच्छी तरह जान लिया है जिसके जानने से मनुस्त विश्णू लोक के भागी होते हैं हेव्यास जी मनुस्त के लिए कर्म सबसे प्रधान बस्तु है कर्म के द्वारा तीनों पाप नस्त किये जा सकते हैं सुब कर्म करके उसे भगवान को अर्पन कर देने से तापो का नास हो जाता है और जिन पदार्थों के सेवन से रोग उत्पन होता है यदि उन ही पदार्थों को खागर रोग दूर करना चाहे तो रोग कैसे दूर होगा किन्तु दूसरे पदार्थों के मिलाने से वही पदार्थ औसधी होकर रोगों को दूर कर देता है जैसे घी खाने से उत्पन हुआ रोग केवल घी से अच्छा नहीं होता किन्तु उसी में औसधी मिलाकर सेवन करने से हुआ रोग को हरन करने वाला हो जाता है ऐसे ही मनुष के कर्म ही उनके लिए आवागवन के कारण होते हैं और यदि उन्ही को भगवान के लिए अरपन कर दिया जाता है तो ये आवागवन की निब्रती के लिए समर्थ होते हैं ऐसे ही कि सुरा अरपन सुभ कर्म का जिसमें भक्तियोग भरा रहता है उसके करने से ज्यान उसकरता के बस हो जाते हैं जब मनुष इस प्रकार बिधी निशेद का ध्यान रखकर सुभ कर्म करने लगता है तब वह स्री कृष्ण जी के नामों का जब करता हुआ बारम बार उनका ही अस्वरन करता है तब वह कहता है कि हे भगवान हे बाशुदेव आपको मेरा प्रनाम है मैं प्रधुम्न अनिरुद्ध और संकर्षन को प्रनाम करता हूँ इस प्रकार जो मनुष भगवदा अराधन करते हुए इन मंत्र मुर्तियों के उपासक होते हैं वे स्रेष्ट ग्यानी कहलाते हैं है ब्रह्मन जब मैंने इस प्रकार से भगवद का अराधना किया तब भगवान ने प्रसन होकर अपना प्रेम रुपी प्रसाद मुझे को दे दिया सोहे ब्यास जी अब आप भी उन्हीं विष्णू जी के चरित्र का ये सोगान करें जिसे जानकर विद्वानों की इक्षा समाप्त हो जाती है और जिसके द्वारा कलेशों स से बारामबार दुखी होने वाला मनुस्त का दुख नस्थ हो जाता है तो बोलिए जय स्री हरी विष्णू जय स्री कृष्ण जय स्री भागवत